हेलो दोस्तो, I am Mayank Anand from IT Guati and in this video I will be teaching you how to start physical chemistry for J-Advance 2025 दोस्तो, maximum students का chemistry में भी physical chemistry वोला पार्ट सबसे जाता वीक रहता है तो इस वीडियो में मैं आपको authentic resources and through book से मैं आपको समझाऊँगा कि कैसे हमें physical chemistry पढ़ना चाहिए and ऐसी authentic and informative videos के लिए चैनल को subscribe कीचे तो चलिए हम लोग सबसे बहले start करते है physical chemistry का theory से हमारा यहाँ पर दो step रहेगा पहला step है हमें theory cover करना and second कौन से हमें books follow करने चाहिए कभी भी physical chemistry की कोई भी chapter के कोई भी numerical solve करते समय सबसे बहले हमारा उस पूरे chapter का theory पूरा clear होना चाहिए तो theory आप दो तरीका से clear कर सकते है या तो आप किसी coaching institute में जा रहे है तो वहां के notes अगर आपको लग रहे कि sufficient है तो सबसे best यह होता है अगर आपके पास coaching notes नहीं है या फिर अगर आपके पास notes है भी तो वह advanced level के आपको लग नहीं रहे there is a free youtube channel जो की पूरा जई advanced content रखा हुआ है वहाँ पर अब उसको follow कर सकते है जो मैं दिखाने वाला हूँ वह मोहित्यागी सर का देख सकते हैं यहाँ पर मोहित्यागी सर के यहाँ पर playlist बना हुआ है physical chemistry देख सकते हैं इसमें हम लोग जाएंगे तो यहाँ पर सारे chapters अप्टू पूरी एडवांस लेवल तक बढ़ाए गए हैं बहुत अच्छे तरीका से क्योंकि मैं भी इसी को follow किया था और इसी से जही एडवांस का questions भी मुझ स resource है यहाँ पर सारे topic के full complete playlist यहाँ बने हुए है जैसे कि अभी मैं atomic structure मुझे start करना है तो सबसे पहला step मेरा होगा कि sir का मैं atomic structure की जो 34 videos है इनने मैं सबसे पहले watch करूंगा अच्छे से इनका notes बनाऊंगा then revise करूंगा ठीक है इसके बाद हमें क्या करना होगा after completing the theory part right theory part जैसे ह हमारा complete हो जाता है then we will go to the books for practicing questions क्योंकि physical chemistry में आपको question practice बहुत ज्यादे important है अगर आप questions नहीं करेंगे तो कि इतना भी आप theory जान लेजिए में एडवांस में आपसे questions नहीं बनेंगे तो हम बुक्स में भी हमें बस तीन बुक्स को follow करनी है कोई भी इधर उदर की कोई material आपको follow नहीं करना फर्स बुक इस एन्यवस्ती बहुत ही best बुक है एन्यवस्ती सर की बुक है मैं आपको दिखाता हूं कि इन्हें कैसे solve करना है जैसे कि मैंने atomic structure की बात की देख सकते है atomic structure का यहां पर basics कुछ theories है कुछ basic formulas यहां पर है फटाफट क्यूंकि आपने पूरा theory पढ़ चुका तो आपको कुछ भी time नहीं लगेगा maximum 30 minutes में आपका पूरा यह revise हो जाएगा जो भी यहां पर basic formula लिखे हुए है after going through the formula sheet आपको यहां के level 1 से start करना हो देखिए आप जो देखिए around 175 questions है आप 175 questions जब solve कर लिजेगा level 1 का देन आपका basic foundation बहुत ज्यादा strong हो जाएगा तो आपका इसका level 1 को solve करना है ठीक है level 1 जब तक आपने solve कर लिए इसके बाद आपका solution भी दिया हुआ book में selected questions का अगर आपको उस part किसी questions के solution नहीं मिलते है then you can definitely search in Google कि maximum questions के answers अच्छे से मिल जाते हैं तो level 1 के बस आपको question solve करना है देन आपको रुख जाना है एनवस्ती अभी नहीं solve करना है after that आपको मेंस के PYQ जो भी chapter wise होगा उन्हें आपको solve करना है जो कि 2019 से 2023 तक के PYQs most relevant है after solving this now you need to go to again एनवस्ती एनवस्ती के आपको जो भी level 2 section है इसमें बहुत अच्छे अच्छे questions है आपने इतने सारे questions प्रक्रिस कर लिए तो इनके भी आपके 50-60% questions अपने से खुद से बन जाएंगे then आपको solve करना होगा level 2 solve किजेगा level 2 भी ज्यादा questions नहीं होते है level 2 में around देखिए 30 questions है single correct के then level 3 में आपका जईएडवांस के जो भी टाइप आते passage paragraph type वैसे solve करना है देखिए 3-4 passage हो गए उसके बाद आपके paragraph type questions आ गए उसके बाद देखिए matrix match आ गया column match the column आ गया finally आपका graphical questions भी कुछ-कुछ है देन आपका जर्शन रिजन आपका जही मेंस के लिए बहुत ज्यादा beneficial है क्योंकि मेंस में बहुत बर ऐसा questions पूछा गया है पूछते भी है उसमें and finally subjective problems यह बहुत ही अच्छे questions होता है जिए advance के लिए तो आप जब देखिए इसके पूरा answers भी दिए वे और यहाँ पर देखिए सारे answers और आपके hints and solutions भी maximum questions के यहाँ पर दिए रहेंगे तो आपको अब जाके level 2 and 3 को solve करना होगा right after that आपको जई advance के जब आप पीवाइक्यू उठाएंगे तब आपको खुछ से 70-80% बन जाएंगे और आपको जई advance के पीवाइक्यू वीकेंड्स में try करना है solve करने का क्यूंकि weekdays में तो हमने जो भी chapter start के उन्हें पढ़ना है देन एनवस्ती करना देन उसके बाद next chapter में switch कर लेना राइट जब आपके advance के question खुछ से 70-80% बनेंगे ना तब आपको जो next level motivation आएगा आपको कोई मुत्यागी सर का बिल्कुल follow कर सकते है कोई भी sponsored video नहीं है क्योंकि मैंने follow किया था इसलिए मैं आपको recommend कर रहा हूं जब आप इतना कर लेंगे ना तो कोई आपको रोखी नहीं सकता है कि advance का questions आप से नहीं बने 90-95% है कि आपका आप इतना करते हैं और ज्यादा इधर उदर के कोई भी without any distraction आप सॉल्फ करते है तो बस आप इतना follow किजे this is more than sufficient अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो फटा-फट से कर दीजे और अगर आपको कोई भी मुझसे personal guidance चाहिए then you can definitely follow my telegram channel and the link is given in the description and आपको कोई और topic में videos चाहिए then you can definitely comment down in the comment section तो तब तक के लिए पढ़ते रहिए और अच्छे से मचाते रहिए